हेलो दोस्तों, नमस्कार। पशुपालकों, भाइयों को, सबको, सबके लिए देखो, बहुत ही बेहतरीन भैंसा लेकर आया हूँ मैं। ये ढेला भैंस है और इस वक्त ये दो महीने की क्या बना चुकी है। ये इसका लवारा है और आठ किलो दूध है। सभी भाइयों, जो आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आपके लिए बेहतरीन और मीडियम साइज़ की भैंस लेकर आया हूँ। चलो। आठ किलो दूध है इसके नीचे और ये लवारा है। मात्र पैंतालीस हज़ार रुपये में है। और ये भैंस देख रहे हैं, ये भी दो महीने की गावन है। हटिए बड़े, दो महीने की गावन है। सात किलो दूध है इसके नीचे। इसका बच्चा ख़त्म हो गया तो ये खल बच्चा कर लिया है, ये खाल का कर लेते हैं ना ऐसे, ये इसका खल बच्चा कर लिया था। तो इसके भी पैंतालीस हज़ार रुपये हैं और इसके भी बहुत ही बेहतरीन है, ये ब्रीड क्रॉसिंग नस्ल की है और ये ढेला नस्ल की है। तो जो भी भाई अगर अच्छी नस्ल की भैंस और अच्छे दूध की भैंस लेना चाहते हैं, पहलोन भी आई हुई है दोनों, ये भी पहलोन है और ये भी पहलोन है। दूसरी बार ग्यावन है, सीमन मेरे हाथ का रखा हुआ है। तो आप जो लेना चाहते हैं, बहुत बढ़िया नस्ल की भैंसें हैं। ये देखो थन बाल की साफ, हटा बेटे, हटिए। एन की अडर का साइज़, चेहरा देखो कितना बेहतरीन है। और ये ढेला साइज़ है, ढेला भैंस है। मैं आपको अच्छी अच्छी वीडियो दिखाते रहता हूँ, जो पशुपालकों की भैंसें होती हैं, जो घर की भैंसा होती हैं, वो भैंसें मैं आपको दिखाता हूँ आपकी डिमांड पर, लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे, कमेंट नहीं कर रहे। अगर आप कमेंट करोगे, शेयर करोगे तो मैं आपको बढ़िया नस्ल की भैंसें दिखाऊंगा। दूध की अगर कोई भाई लेना चाहता है तो इसका दूध भी दिखाएंगे हम। सुबह शाम का आप दूध देखो, उसके बाद लेना। मैं मालिक का नंबर यहाँ स्क्रीन पे डाल दूँगा। और ये भैंस है, ये भी बढ़िया नस्ल की भैंस है। ये जो ये चलते हुए आ रहे हैं ना, ये जो दिख रहे हैं ये मालिक ही हैं, आने वाले हैं। और ये भैंस है मांडली समसपुर, थाना असमोली, जिला संभल, उत्तर प्रदेश। अगर आप गिन्नौर से आ रहे हैं तो पहले संभल आना पड़ेगा आपको। आप बिजनौर से आ रहे हैं तो पहले जोया अमरोहा आना पड़ेगा आपको, फिर आपको असमोली, फिर इसके बाद मांडली आना पड़ेगा। जो भी भाई लेना चाहता है, इन दोनों भैंसें बिकाऊ हैं, बढ़िया। पहलों ने एक एक बार की ब्याई हुई हैं। बस मालिक देखो, ये सूखा भूस खाने वाली भैंसें हैं, सूखे भूस में दूध दे रही हैं। ये न्यार है, घेर है इनका। तो ये भैंसें बिक्री की हैं। कोई भी भाई लेना चाहता है तो इन भैंसों को ले सकता है। मात्र पैंतालीस हज़ार रुपये में। हाँ ना, पैंतालीस मांगने के पचास है। इस भैंस के नीचे गैप भी है, गैप चेक करा के लेके जाना आप। दूध भी है, सबसे बड़ी बात है गैप और दूध।